में थे वो रूम में।
वो रूम में घुसे हुए थे अपने?
हाँ घुसे हुए थे हाँ। और मेरा बहन भी थे।
आज आपसे कहूँगी, आपने सिक्के का एक पहलू देखा है, आज मैं आपको दूसरे पहलू से रूबरू कराऊंगी, तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखिएगा और बिना पूरा वीडियो देखे कमेंट मत कीजिएगा प्लीज़। पहले इसको देखिए, समझिए, फिर जो आपके मन में आता है पॉजिटिव नेगेटिव जो भी कमेंट आपके मन में आता है वो आप ज़रूर करके जाइए।
हाँ, आरती वो रूम में थे, वो रूम
अच्छा, आरती और छोटू ही रूम में था।
रूम में थे।
क्या कर रहे थे ये लोग?
पता नहीं क्या कर रहे थे।
तो चोर थे तो बहन क्या कर रही थी साथ में?
पता नहीं क्या कर
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका मेरे चैनल में जिसका नाम है pammi with Taruna. मैं Taruna स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो आप सबके साथ जो बात आज मैं शेयर करने जा रही हूँ वो है आरती के भाई को लेके, जो उसका छोटा भाई है उसको लेके जो मैं बात शेयर करने वाली हूँ उसका रीज़न ये है क्योंकि आप सबको पता है, देखो बड़े बड़ों को तो हम लोग कह सकते हैं कि बेटा तुझे आज ये बोलना है, तुझे कल वो बोलना है, तो उसको सिखा पढ़ा सकते हैं। अभी उसको सिखाने पढ़ाने वाला कोई नहीं है वहाँ पर, तो उसको कोई क्या बताएगा। अभी जिस टाइम की मैं वीडियो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ वहाँ पे सिर्फ वो और उसकी दादी दो जने हैं, क्योंकि मीडिया वाले सब लोग जा रहे हैं वहाँ पे जांच पड़ताल कर रहे हैं। अभी भी लोग उन चीज़ों के अंदर लगे हुए हैं कि कहीं से कुछ ऐसी बात, ऐसा क्लू समझ में आ जाए, सामने आ जाए, जिससे कि हम अपनी जो वीडियोस है उसके अंदर बाहर आ जाए, उसके अंदर वैल्यू बन जाए उस वीडियो की, अगर हम अपने चैनल के थ्रू कुछ निकाल के लेके आते हैं तो। देखो मेरी ज़िंदगी इन चीज़ों में बहुत ज़्यादा चली गई है, तो मैं आप बता सकती हूँ कौन सच बोलता है कौन झूठ बोलता है। बट एक चीज़ ये भी है, एक छोटा सा बच्चा जिसकी समथिंग 10-12 या 15-16 साल की उम्र होगी, वो किसी को भी टारगेट नहीं कर सकता। वो वही बताएगा जो वहाँ पर हुआ है, क्योंकि उसको सिखाने पढ़ाने वाला कोई है नहीं जो उसे सिखाएगा या पढ़ाएगा। जिस टाइम की मैं वीडियो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो पहले हम सुनते हैं आरती के भाई की बात कि वो कहना क्या चाहते हैं और क्या बात वहाँ पर हुई है और क्या नहीं हुई।
या जगह उसको लेकर आए यहाँ। लेकिन ये बात सच है, वो बोला हमको, वो बोला मेरा भैया को कि मेरे पास सामान है ना, हमको छोड़ दो नहीं तो तुमको मार देंगे। ये इतना, हाँ इतना बात बोला।
मार देंगे। तो तुम्हारा भैया मार दिया छोटू को?
नहीं, उसको थप्पड़ थप्पड़ से मारा तो मेरा घर में दो बजे रात में घुस के हम ही को इतना इतना कहेगा। तो उसको हाँ, उसको घर में ले गए, लाठी आर उस मारे थप्पड़ थप्पड़ से।
इसीलिए मार दिए। इसीलिए मर गया।
उस इसीलिए तब उसको सुलाया, तब समाज तमाज सब आए।
लेकिन छोटू को करंट लगा था, करंट कौन लगवाया था?
करंट नहीं लगवाए थे, को, कोई नहीं लगवाए थे।
लेकिन पोस्टमार्टम रिपोर्ट में करंट लगा हुआ था, नाखून नोचा हुआ था।
लेकिन कोई नहीं नहीं, लाखनों ने नहीं नोचे हैं, झूठ नहीं बोल रहे हैं, झूठ नहीं बोल रहे हैं, सिर्फ भगवान जान रहा है जो जैसा कर रहा भगवान तो देख रहा है।
नहीं झूठ बोल रहे हो, भगवान जान रहा है। बिल्कुल भगवान जान रहा है, सही बोल रहे हो, भगवान जान रहा है।
हाँ भगवान तो देख रहा है जो झूठ बोल रहा है।
यही रूम है ना छोटू?
हाँ।
आ जाओ।
इसका दरवाजा कौन
है? इसका सब जो मिल के तोड़ा है।
सब लोग मिलके,
हाँ सब लोग मिल के सब सब वही घर तर सब मिल के तोड़ा।
मतलब छोटू के गांव वाले, फैमिली वाले।
हाँ हाँ।
ये तो रूम लग रहा है क्या? ये ये रूम है।
हाँ ये रूम है। हाँ।
आइए दिखाइए, थोड़ा अंदर से दिखाइए। देखिए यही वो रूम है जहाँ पर छोटू को बंद करके मारा गया है। और ये जो सारा टूटा फूटा देख रहा है ना, ये आ, छोटू के फैमिली वाले ने ऐसा किया है।
इसमें पकड़ा था।
देखिए बहुत गंदगी है, दिखाइए। हाँ,
वो मतलब उसमें पकड़ा गया था उसको।
उसमें पकड़ा गया था और गया कहाँ था रूम, कौन रूम में बंद किया गया था?
उसमें पकड़ा गया था उसमें। यही रूम।
इधर आइए, इधर आइए, <clears throat> इधर आइए।
आरती के भाई खुद ये चीज़ का ऐलान कर रहा है कि वो उस रूम में, बाथरूम जिसको बोलते हैं, वो बाथरूम को रूम बोलते हैं, उस बाथरूम में वो दोनों पकड़े गए थे। जब वो पकड़े गए तो उनको लगा कि हम क्या करें, और एक ये नया षड्यंत्र जो खेला गया, भाभी ने बुलाया था, ये किया था, वो किया था, वो आज आपको साफ साफ सब चीज़ें पता चल जाएंगी। जो भी आपके मन में डाउट हैं वो सारे आज क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि इस चीज़ के ऊपर पर्दा था काफ़ी टाइम से, लोग नहीं समझ रहे थे, अभी तक एक ही पहलू देख रहे थे क्योंकि वो रो रही थी, चिल्ला रही थी। और आज उसको देखो कि जो बीता उसी के परिवार के ऊपर बीता, उसके ऊपर कुछ नहीं बीता। मैं सच बता रही हूँ, उसके ऊपर कुछ नहीं बीता, उसकी ज़िंदगी अच्छे से चल रही है। अगर उसको याद आती है पल दो पल की कोई बात उसे याद आ जाती है तो घड़ी भर के लिए उसकी आंखों में आंसू देखने को मिलेगा। जो दर्द है या तो आरती की माँ या आरती की सास, इन दोनों के बीच में है, वरना किसी की भी आंखों में कोई दर्द शर्म नहीं। आरती की माँ की आंखों में इसलिए दर्द है क्योंकि उसका पूरा घर बर्बाद हो गया। वो अपनी कोख को कोस रही है कि मैंने क्यों ऐसी बेटी को जन्म दिया। एक पल में, एक क्षण में उस लड़की की वजह से आज उसका पूरा परिवार जेल के पीछे है। क्या करें, सिर्फ उस लड़की की वजह से। और अपने आप को बचाना, क्योंकि माइंडेड लड़की है, पढ़ी लिखी लड़की है, उसको बहुत दाव पेच खेलना जानती है। नहीं पता आपको तो मैं आज आपको कुछ ऐसे क्लू आप लोगों के साथ शेयर करूंगी जिससे आप कभी भी उसकी video देखेंगे तो आपको अपने आप सब चीज़ें समझ में आएंगी। मुझे नहीं लगता कहीं पर भी कि उसका भाई झूठ बोल रहा है। अभी जो आपने video देखी आगे, उसके भाई ने वो रूम दिखाया, वो बाथरूम दिखाया जिसके अंदर वो दोनों पकड़े गए थे, और उसके भाई को, उसके जब बड़े भाई को पता चला तो वो आया वहाँ पर आकर। देखो कोई भी है, किसी की भी बहन बेटी के साथ कोई खिलवाड़ करेगा उसके घर में तो किसको बर्दाश्त होगा? किसी को नहीं होगा। उन्होंने भी वही किया। पर कहीं ना कहीं यहाँ पर ये बात सामने आती है कि जब इन्होंने आनन फानन में इतना सब कुछ किया, उस टाइम पे पुलिस को क्यों नहीं बुलाया गया? जब उसके जो उमेश यादव है, उसके उमेश यादव को जब पता चला कि उसके बेटे को वहाँ पर पकड़ लिया गया है, मारा पीटा जा रहा है, तो उमेश यादव, सोचने वाली बात है, क्या वो पुलिस को फ़ोन नहीं कर सकता था? वो पुलिस को लेके वहाँ नहीं पहुँच सकता था? बताइए, जब तक तो उसका उसका बेटा जिंदा था ना, क्योंकि उसी का कहना है कि मेरा बेटा मुझसे पानी मांग रहा था, पानी के लिए चिल्ला रहा था, क्यों वो पुलिस को लेके नहीं गया? अगर चलो उस टाइम पे उसका दिमाग नहीं काम किया, वहां पर जहां पर ये सब वारदात होने वाली थी, हो रही थी, वहां पर भी तो कॉल कर सकता था ना, क्यों? एक तरफ बड़े बेटे की शादी की तैयारी चल रही है, दूसरी तरफ छोटे बेटे की मौत पर बनी हुई है, पर बाप को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, वो सदमे में आ चुका है। आ, उसके साथ के जो भाई बन गए हैं उन्होंने तोड़ फोड़ की है, ये सब किया है, पर किसी के भी दिमाग में ये बात नहीं आई कि कॉल करके बुला ले पुलिस को। क्यों? जब सब चीज़ें हो गई हैं, अच्छे से ड्रामा क्रिएट हो गया है और उस मैडम को ये लगा कि मैं यहाँ रहूंगी तो फंसूंगी, डेफिनेटली फंसती यार, क्योंकि सारा किया कराया तो उसका था। अगर उसके पास एक ऑप्शन था कि वो यहाँ से निकल के वहाँ चली जाती है तो वो बिल्कुल क्लीन है, उसको कोई कुछ नहीं कहेगा और मुफ्त की टीआरपी, मुफ्त की वैल्यू मिलेगी, वो अलग है। इसके बाद एक नेक्स्ट video आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूंगी, उसको देखिएगा। यकीन मानिए, आज तक जितने भी लोग उसको पूज रहे हैं, क्या काम किया उसने पूजने वाला, बताइए मुझे। ऐसा क्या काम किया है कि उसको लोग पूज रहे हैं, उसके नाम की कस्में खा रहे हैं। एक घर को बसाकर दूसरे घर को उजाड़ती है, ये तो मैंने कहीं नहीं सुना। बेटियां बेटियां तो हमेशा दो घर को बसा के चलती हैं, ये तो अद्भुत ही है। और एक चीज़ बताऊं, कोई भी इंटरव्यू देने इंटरव्यू लेने के लिए इसके पास जाता है तो इसका क्या रिएक्शन रहता है? वो सवाल पूछने, हाँ जी ना जी, आपने तो देखा होगा, आपने तो किया होगा। कुछ उसको लगता है कि यहाँ पर अगर मैंने कुछ बोल दिया तो ये कंट्रोवर्सी बन जाएगी, तो वो चुप हो जाती है, वो कुछ नहीं बोलती है। क्यों? अब अगर वो बोले तो लोगों को परेशानी, ना बोले तो परेशानी। ये कुछ अंधभक्त आकर यहाँ पर ये बात बोलकर जाएंगे। पर मैं आपको बता दूं, जो सच है वो हमेशा सच ही सामने आता है। बेशक आप उसको कितना छुपाने की, कितना दबाने की कोशिश करें। आज जो उसके भाई ने बात कही है, क्या आप इस बात से सहमत हैं? मैं तो सहमत हूँ। क्यों? क्योंकि जो लोग बोल रहे थे कि उसको बाथरूम में पकड़ा गया है और वो सब चीज़ें उसके भाई वहाँ पर वो सब चीज़ें दिखा रहे हैं, इतने से बच्चे को तो कोई नहीं पढ़ाएगा ना कि वो लोग वहाँ पर क्या कर रहे थे, बताइए।
सोचिएगा, गेम किसने खेला, कौन है इन सब चीज़ों के पीछे, किसको मुफ्त की टीआरपी चाहिए थी और किसको सोशल मीडिया का कीड़ा था, समझ में आ जाएगा। अरे जब ये सब ही करना था तो जब तू उस घर की बहू बन चुकी है तो क्या वो घर वाले तेरी इतनी सी बात नहीं मानेंगे कि तेरे जो मायके वाले हैं उनको छुड़वा दें, अपनी कंप्लेंट वापस ले लें, अपना केस वापस ले लें, तो उन्हें सज़ा कराएगी। अरे तेरा घर बस गया है, सब चीज़ें सही हैं, सज़ा कराने से अगर क्राइम, क्योंकि देखो आप हमेशा से एक पहलू देखते आ रहे हैं, एक पहलू सुनते आ रहे हैं, तो ये बात आपको सुननी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आप इस बात को सुनेंगे नहीं तो आप दूसरी बात को समझ नहीं पाएंगे। तो फ्रेंड्स, मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट video में। आशा करती हूँ कि आपको मेरी ये बात समझ में आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ, चैनल पर हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस video के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो कमेंट सेक्शन में देना मत भूलिएगा, और आपका कोई भी सजेशन हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा। Bye bye, love you all, thanks for watching. जय श्री कृष्णा, राधे राधे।